जय हिंद दोस्तों, आज हम भारतीय राजव्यवस्था के अंतर्गत CHAPTER 19 देखेंगे, जिसमें हम प्रधानमंत्री के बारे में जानेंगे। चलिए इसको देख लेते हैं आज। देखिए, सबसे पहले जो प्रधानमंत्री हैं उनको तो हम लोग बहुत अच्छे से जान रहे हैं ना। तो उनका जो नियुक्ति है, प्रधानमंत्री का जो नियुक्ति है, उनके बारे में अच्छे से हम लोग थोड़ा सा समझ लेते हैं। देखिए, नियुक्ति के अंतर्गत सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि जैसे राष्ट्रपति का हम लोग देखें, ठीक है, राष्ट्रपति के लिए संविधान में बहुत अच्छे से प्रक्रिया दिया हुआ है, लेकिन आपको सबसे पहला पॉइंट याद रखना है कि प्रधानमंत्री के लिए किसी भी प्रकार से निर्वाचन या नियुक्ति कैसे किया जाएगा, इसका कोई एकदम स्पष्ट प्रक्रिया नहीं दिया गया है। तो आप याद रखेंगे कि अगर क्वेश्चन ऐसे आता है कि संविधान में प्रधानमंत्री का नियुक्ति के लिए प्रावधान निम्नलिखित है या लिखा हुआ है, ऐसा कुछ भी आता है तो समझ लीजिए वो ऑप्शन गलत है, क्योंकि प्रधानमंत्री के बारे में ऐसा कुछ भी नहीं लिखा गया है। फर्स्ट पॉइंट, ठीक है। अनुच्छेद अनुच्छेद पचहत्तर में ये बताया गया है कि राष्ट्रपति जो होंगे वो प्रधानमंत्री का नियुक्ति करेंगे, बस इतना ही बात बताया गया है हमारे संविधान में, इससे ज़्यादा और कुछ बातें नहीं बताई गई, तो थोड़ा सा आप ध्यान में रखेंगे। प्रधानमंत्री से रिलेटेड जो भी अनुच्छेद है हम लोग उसको अंत में देखेंगे अच्छे से, पहले हम लोग कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझते हैं, ठीक है। तो आप याद रखना कि राष्ट्रपति जो होते हैं, दूसरा पॉइंट, राष्ट्रपति जो होते हैं वो प्रधानमंत्री का नियुक्ति करते हैं, ठीक है। और ये नियुक्ति जो होता है उनके पूर्ण विवेकानुसार नहीं होता है, विवेकानुसार कब करेंगे वो भी हम लोग देखेंगे। देखिए, सबसे पहले नॉर्मल हम लोग जानते हैं कि जो राष्ट्रपति होते हैं वो अगर लोकसभा में, ठीक है, या फिर किसी भी सदन में, मुख्य बात ये होता है इसमें हम लोगों का ज़्यादातर कि जो दल सबसे ज़्यादा बहुमत प्राप्त करता है, ठीक है, उसका जो लीडर होता है उसको प्रधानमंत्री बना देते हैं। ये नॉर्मल स्थिति है, ठीक है। राष्ट्रपति बहुमत, अधिक बहुमत जो प्राप्त किया है, ठीक है, बहुमत प्राप्त दल को जो उसका नेता होता है उसको राष्ट्रपति बना दिए, ये तो नॉर्मल हो गया। लेकिन यदि ऐसा स्थिति हो कि किसी को भी बहुमत प्राप्त नहीं हुआ है, ठीक है, तीसरा बात ये याद रखेंगे कि अगर किसी को भी स्पष्ट बहुमत प्राप्त नहीं हुआ है, वैसे स्थिति में राष्ट्रपति अपने विवेकानुसार काम करते हैं। लेकिन उसमें भी थोड़ा सा स्थिति रहता है जो कि नॉर्मल ये भी है, हम लोगों को लॉजिक होना भी चाहिए। जैसे कि यदि कोई ऐसा है जो बड़ा पार्टी है, ठीक है, शुरुआत से एक बड़ी पार्टी चलती आ रही है, तो उस तरीके से वो पार्टी का जो भी उस दल से रिलेटेड किसी को भी प्रधानमंत्री बना सकते हैं, या फिर जो गठबंधन में होते हैं उनसे रिलेटेड किसी को भी एक नेता बना सकते हैं राष्ट्रपति। तो ये उनके विवेक के अंतर्गत आता है। लेकिन आपको याद रखना है कि यदि इन दोनों में से मान के चलो किसी भी दल को स्पष्ट बहुमत यदि नहीं प्राप्त हुआ है तो राष्ट्रपति किसी को भी यदि प्रधानमंत्री बनाएंगे, ठीक है, या तो सबसे बड़ा पार्टी हो या फिर गठबंधन का पार्टी हो, उनको कभी भी याद रखेंगे कि एक महीने के अंदर में उनको विश्वास मत प्राप्त होना जरूरी है। तो ये याद रखेंगे, यदि बहुमत दल प्राप्त नहीं है किसी को भी, उसके बाद यदि राष्ट्रपति अपने विवेक के अनुसार किसी को भी प्रधानमंत्री बनाते हैं तो उनको फिर एक महीने के अंदर में सदन के सदन में विश्वास मत प्राप्त करना आवश्यक है, ठीक है। देखिए नॉर्मली ये भी बात आप याद रखेंगे कि जो प्रधानमंत्री है वो चाहे सदन के राज्यसभा से हो या लोकसभा से हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। दोनों में से किसी भी सदन से आदमी प्रधानमंत्री बन सकता है, ठीक है। एक कंडीशन और आता है इसी में, देखिए कि जो रा, राष्ट्रपति यदि चाहते हैं ना, एक कंडीशन ये भी है कि जो सदन का सदस्य नहीं है, ठीक है, चाहे वो राज्यसभा का हो चाहे लोकसभा, किसी का भी सदस्य नहीं है, उसके बाद भी राष्ट्रपति उसको प्रधानमंत्री बना सकते हैं, ठीक है। यानी कि एक नॉर्मल व्यक्ति भी राष्ट्रपति बन सकता है, लेकिन उसके अंतर्गत कंडीशन ये है कि वो उसको छः महीने मिलेंगे। देखना दोनों में थोड़ा सा अंतर आप समझना। जो जब कोई बहुमत, जो भी कोई दल है वो अगर स्पष्ट बहुमत नहीं मिला तो उसका दो कंडीशन होता है, एक या तो बड़ा दल होगा या फिर गठबंधन का दल होगा, उसको यदि उसमें से किसी को प्रधानमंत्री नियुक्त करेंगे तो उसके लिए एक महीना होगा। लेकिन कोई ऐसा व्यक्ति जो कि राज्यसभा या लोकसभा किसी का भी सदस्य नहीं है, उसके लिए छः महीने का आ, समय दिया गया है, ठीक है, जिसमें छः महीने के अंतर्गत उसको सदन का किसी भी सदन का सदस्य बनना होगा, ठीक है। अगर वो नहीं बन पाता है तो वो फिर प्रधानमंत्री से हट जाएगा, यानी कि छः महीने तक उसको टाइमिंग रहता है। तो ये भी एक अच्छा सोच है अपना संविधान के अंतर्गत, ठीक है, ये है। और प्लस थोड़ा सा आप ये थोड़ा फैक्ट भी याद रखेंगे कि ये जो जब एक समय ऐसा था, है ना, उन्नीस सौ नवासी का समय था, जब जब किसी भी दल ने स्पष्ट बहुमत प्राप्त नहीं कर पाया था, ठीक है, तो उस समय राष्ट्रपति पहली बार विवेक का आ, विवेक शक्ति का उपयोग किए थे। और उस समय जो तत्कालीन जो राष्ट्रपति थे वो नीलम संजीव रेड्डी, ये जो है मोरारजी देसाई वाली जनता पार्टी के सरकार का पतन होने के बाद से, ठीक है, चरण सिंह को प्रधानमंत्री नियुक्त किए थे। चरण चरण सिंह जो थे वो गठबंधन के नेता थे, तो चरण सिंह को उस समय उन्होंने प्रधानमंत्री बनाया था। तो ये एग्जाम्पल के तौर पे याद रखें क्योंकि कई बार ऐसा क्वेश्चन भी आ जाता है, ठीक है। तो सबसे पहला जब हम लोगों का संविधान बनने के बाद से सबसे पहली बार राष्ट्रपति यहाँ पे अपने विवेक का उपयोग करते हैं, कब? उन्नीस सौ नवासी में, ठीक है ना। तो ये आप याद रखेंगे। ये इतने सारे हम लोग अच्छे समझ गए। देखिए अब आगे देखते हैं। अब प्रधानमंत्री के अंतर्गत शपथ और पदावधि और वेतन वगैरह ये सारी चीज़ों को देख लेते हैं। देखिए शपथ कौन दिलाएगा, तो शपथ प्रधानमंत्री को राष्ट्रपति ही दिलाते हैं, ठीक है। तो ये आप अच्छे समझ लेंगे। उसके बाद से जो पदावधि है उसको आप याद रखेंगे कि इसको संविधान में किसी भी तरीके से निश्चित नहीं किया गया है कि प्रधानमंत्री कब तक अपना शासन चला सकते हैं या फिर रह सकते हैं प्रधानमंत्री के पद पर। तो ऐसा कोई भी याद रखें, हम लोगों को लगता है ऐसा कि पाँच साल का होता है, ये पाँच साल का नहीं होता, ठीक है। पाँच साल में चुनाव होते हैं, ये आप थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। तो प्रधानमंत्री का जो कार्यकाल है वो निश्चित नहीं किया गया है संविधान में, ये बात स्पष्ट रहेगा हमेशा। उसके बाद से याद रखेंगे कि जो राष्ट्रपति होते हैं, यानी कि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत होते हैं, जो प्रधानमंत्री होते हैं, जब राष्ट्रपति के बारे में जब हम लोग पढ़ रहे थे वहाँ भी हम लोग देखे थे कि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत रहते हैं, यानी कि राष्ट्रपति उनको नियुक्त करते हैं, ठीक है। लेकिन प्रसाद पर्यंत होने के मतलब ये नहीं है कि राष्ट्रपति जब चाहेंगे तब प्रधानमंत्री को हटा सकते हैं, ऐसा कंडीशन नहीं होगा। क्योंकि जो भी प्रधानमंत्री होंगे उनको यदि लोकसभा में बहुमत हमेशा हासिल है तो उनको फिर राष्ट्रपति नहीं हटा सकते, ये भी बात याद रखेंगे, ठीक है। उसके बाद से सबसे मुख्य बात है इसमें जो होती है, बेसिक जो प्रधानमंत्री के बारे में जो हम लोग पढ़ेंगे वो सबसे मेन चीज़ ये है कि प्रधानमंत्री का जो कार्य और शक्तियां हैं ये इम्पोर्टेंट होता है थोड़ा सा, तो हम लोग इसको देख लेते हैं। देखिए प्रधानमंत्री के पास अब क्या-क्या शक्ति है। सबसे पहला तो ये है कि मंत्री नियुक्त करने हेतु अपने दल के व्यक्तियों को राष्ट्रपति के पास सिफारिश कर सकते हैं, यानी कि एक बार पहले सबसे पहले तो राष्ट्रपति प्रधानमंत्री को बना देंगे, ठीक है, नियुक्त कर देंगे। उसके बाद से प्रधानमंत्री सलाह देंगे कि ये ये मेरे दल में होने चाहिए, इनको इनको मंत्री बनाना है, ठीक है। तो आप समझ में आ गया कि मंत्री जो बनेंगे वो प्रधानमंत्री के सिफारिश पर बनेंगे। पहला ये इनका शक्ति है, प्रधानमंत्री के अंतर्गत ये शक्ति आती है।
उसके बाद से जो भी मंत्री बनेंगे, ठीक है, उसको मुख्यमंत्री का के पास ये पावर है कि वो अपने मंत्रियों को अपने हिसाब से मंत्रालय भी दे सकता है, ठीक है। उसके बाद से ये भी शक्ति है प्रधानमंत्री के पास कि वो किसी भी मंत्री को त्याग पत्र देने के लिए या फिर राष्ट्रपति को फिर बोल सकते हैं कि इसको बर्खास्त कर दो, ये भी सलाह दे सकते हैं, प्रधानमंत्री के पास ये शक्ति है। यानी कि अ, सबसे पहले राष्ट्रपति प्रधानमंत्री को नियुक्त किए, प्रधानमंत्री बाकी मंत्रियों को सिफारिश किए कि इनको इनको रख लो। प्रधानमंत्री को लगा कि ये एक जो मंत्री है वो अच्छे से काम नहीं कर रहा है या फिर किसी भी तरीके से गड़बड़ घोटाला कर रहा है, तो उसको क्या करेंगे, प्रधानमंत्री जाएंगे राष्ट्रपति के पास, राष्ट्रपति को बोलेंगे कि ये जो मंत्री एक है जो कि सही से काम नहीं कर रहा है या फिर गलत तरीके से काम कर रहा है, तो उसको हटाना है। तो इस तरीके से सिफारिश देने का भी शक्ति प्रधानमंत्री के पास होता है। उसके बाद से देखिए, जो मंत्री परिषद होता है मंत्री के अंतर्गत, उसकी अध्यक्षता भी प्रधानमंत्री ही करते हैं, ये भी आप अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है ना। तो ये चौथा शक्ति है। उसके बाद से मंत्रियों का जो भी कार्य है, उनका जितना भी काम है, उन सबका नियंत्रण भी प्रधानमंत्री ही करते हैं, ठीक है। उसके बाद से याद रखेंगे कि प्रधानमंत्री के पास इतना शक्ति होता है कि वो अगर चाहेंगे तो अगर वो त्याग पत्र दे दिए तो वो पूरा पूरा मंत्रिमंडल ही बर्खास्त हो जाता है, यानी कि भंग हो जाता है, ठीक है। उसके बाद से फिर नया चुनाव होगा, ऐसा हो जाता है। देखिए, प्रधानमंत्री जो होते हैं मंत्रिपरिषद का प्रमुख होते हैं, हम लोग ये जान गए हैं, तभी वो अध्यक्षता कर रहे हैं, ठीक है। यदि किसी भी तरीके से प्रधानमंत्री का मृत्यु हो जाता है या त्याग पत्र दे देते हैं तो वो क्या हो जाएगा, मंत्रिपरिषद स्वयं ही विघटित हो जाता है। तो ये इतनी सारी उनके कार्य और शक्तियां हैं, ये अच्छे से याद रखेंगे। अब संसद के प्रति भी उनका, संसद के जो संबंध में भी उनके बहुत सारे कार्य और शक्तियां हैं, जिसमें से तीन हम लोग इंपॉर्टेंट देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले आप ये बात याद रखेंगे कि जो प्रधानमंत्री होते हैं वो निचले सदन का नेता होते हैं, ये भी बात आप याद रखेंगे। यदि क्वेश्चन में आता है कि निचले सदन का नेता कौन होता है तो प्रधानमंत्री होता है, ठीक है। उसके बाद से देखिए, प्रधानमंत्री को संसद का सत्र आहूत करने के लिए भी या सत्र अवसान करने के लिए उसको परामर्श दे सकते हैं राष्ट्रपति को, ठीक है। ये प्रधानमंत्री के का शक्ति होता है। उसके बाद से वो लोक लोकसभा का विघटित करने के लिए भी सिफारिश कर सकते हैं लोकसभा को, ठीक है। ये भी प्रधानमंत्री के शक्ति के अंतर्गत आता है।
उसके बाद से प्रधानमंत्री जो अपना जो भी काम का जो भी अपना नीतियाँ वगैरह जो भी बनाए हैं उन सब का घोषणा भी संसद में करते हैं, ठीक है। तो ये हम लोग उनकी कार्य और शक्तियों को हम लोग समझ गए। देखिए उनके अन्य कार्य भी होते हैं जिनमें ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, कई बार इससे क्वेश्चन आता है तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा अन्य कार्य और शक्तियाँ में, ठीक है। जैसे कि सबसे पहली बात, जो योजना आयोग होता है, योजना आयोग के वो अध्यक्ष होते हैं। उसके बाद से राष्ट्रीय विकास परिषद, राष्ट्रीय एकता परिषद, अंतर्राज्यीय परिषद, जब मैं पढ़ाया था उस समय भी आपको बताया था कि इसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं, ठीक है। उसके बाद से राष्ट्रीय जल संसाधन परिषद, इसके भी अध्यक्ष होते हैं। तो लोग योजना आयोग, ठीक है, या फिर हम लोग अभी नीति आयोग ये भी जान रहे हैं, ठीक है, वही है। तो ये फिर राष्ट्रीय विकास परिषद, फिर राष्ट्रीय एकता परिषद, अंतर्राज्यीय परिषद और राष्ट्रीय जल संसाधन परिषद, इन सभी के अध्यक्ष होते हैं। तो इससे रिलेटेड कुछ भी है कि राष्ट्रीय विकास परिषद के अध्यक्ष कौन होते हैं, तो प्रधानमंत्री होते हैं, आप याद रखिएगा, ठीक है। वह केंद्र सरकार के मुख्य प्रवक्ता भी होते हैं, ठीक है। और आपातकाल के दौरान उस समय राजनीतिक स्तर पर आपदा का प्रबंधन का प्रमुख होते हैं। आपदा प्रबंधन जब होता है उस समय देखे होंगे कि वो दौरा करते हैं, ये सब चीज़ें जो करते हैं, यानी कि वो आपदा प्रबंधन का भी प्रमुख होते हैं। सत्ताधारी दल का नेता होते हैं, ये भी हम लोगों को पता है। और देखो सेनाओं के राजनीतिक प्रमुख भी होते हैं, ठीक है। तो ये इतनी सारी चीज़ें प्रधानमंत्री के बारे में आप याद रखेंगे। उसके बाद से इसी के अंतर्गत अब अनुच्छेद हम लोग देख लेते हैं जो इम्पोर्टेंट अनुच्छेद होता है। देखिए अनुच्छेद चौहत्तर में राष्ट्रपति को बस ये जो इतनी ही बातें लिखी गई इसमें, ठीक है। राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद होगा जिसका प्रमुख प्रधानमंत्री होंगे, ठीक है, और राष्ट्रपति इनकी सलाह पर कार्य करेंगे। ये अनुच्छेद चौहत्तर में हमारे संविधान के अंतर्गत लिखा हुआ है। तो ये अनुच्छेद जो होता है इंपॉर्टेंट होता है, तो याद रखिएगा। अनुच्छेद पचहत्तर में लिखा हुआ है कि प्रधानमंत्री की जो नियुक्ति होगी वो राष्ट्रपति करेगा और प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करेगा। तो ये आपको ध्यान रखेंगे, ये राष्ट्रपति के अंतर्गत सारी चीज़ें यहाँ पे है, ठीक है ना, जो प्रधानमंत्री से संबंधित है। तो अनुच्छेद पचहत्तर आप याद रखिएगा। उसके बाद से अनुच्छेद अठहत्तर याद रखिएगा। इसमें ये बोला गया है कि प्रधानमंत्री का क्या कर्तव्य होगा यहाँ पे, ठीक है। तो संघ के आ, संघ के जो भी कार्य, जितना भी कार्य है प्रशासन संबंधी या फिर विधान संबंधी, ये जितने भी मंत्रिपरिषद जो काम कर रही है, ठीक है, उनका सारा डिटेल्स, ठीक है, राष्ट्रपति को देना आवश्यक है, यानी कि इनका एक कर्तव्य बनाया गया है। ये अनुच्छेद अठहत्तर में बोला गया है, तो ये आप याद रखें, कई बार ऐसा अगर ऑप्शन में आता है।
कि कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत प्रधानमंत्री राष्ट्रपति राष्ट्रपति को मंत्रिमंडल के सभी जो कार्य हैं या फिर विधान संबंधी सारे डिटेल्स देते हैं। तो याद रखिए अनुच्छेद अठहत्तर के अंतर्गत करते हैं। तो ये हम लोग जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो चीज़ें थी वो हम लोग देख लिए। उसके बाद से हम लोग अब अगले वीडियो में आ, इससे संबंधित प्रश्न को देखेंगे, ठीक है। तो ये बहुत आसानी से हम लोग अच्छे से समझ गए, ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। तो इसी तरीके से हम लोग आगे भी लगातार वीडियो आ, लाते रहेंगे। डेली का है ये, ठीक है। डेली नौ बजे आप देखेंगे तो वीडियो आपको आ जाएगा और हर दिन एक नया CAPTER के साथ आगे बढ़ते रहेंगे, ठीक है। तो जो भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो लोग कर लीजिए ताकि आपको परफेक्टली टाइम पे नोटिफिकेशन मिल जाए, ठीक है। और वीडियो से रिलेटेड किसी भी तरीके से कोई भी आप चाहते हैं कि कोई बदलाव किया जाए या किसी भी तरीके से आप एक तरीके से सलाह देना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, ठीक है। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।